हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो School of Eminence, तो School of Eminence में admission के लिए जो registration है वो ख़त्म हो चुकी है। तो जल्द ही इसका जो एग्ज़ाम है वो होने वाला है। तो फिलहाल इसके जो एग्ज़ाम की डेट है वो 19 मार्च है। तो अभी तक इसकी डेट को एक्सटेंड नहीं किया गया है, बट इसकी डेट जो है वो एक्सटेंड हो सकती है क्योंकि अभी तक जो admit Card है वो जारी नहीं हुए हैं। तो एग्ज़ाम से पहले चार पाँच दिन पहले जो admit Card है वो जारी हो जाते हैं, क्योंकि आपको एग्ज़ाम सेंटर और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो आपको admit Card में मिल जाती हैं। तो जल्द ही इसकी जो डेट है उसके बारे में भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो आ जाएगा और आपको जो admit Card है उसके बारे में भी जो नोटिस है वो मिल जाएगा। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इसके जो Sample Paper के बारे में कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो किस तरह का होगा, आपको Question Paper कैसे मिलेगा, क्या-क्या क्वेश्चन होंगे। तो ये सारी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। काफ़ी सारी क्यूरीज भी आ रही थी, तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो हमारे साथ जुड़ गए हैं। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट करें हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आएंगी वो आप तक पहुँचती रहेंगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को मैं शुरू करने वाला हूँ। तो School of Eminence के लिए जो एग्ज़ाम है उसके बारे में जो पैटर्न है वो सारा बता दिया गया है। मैंने पिछली वीडियोस में भी सारा पैटर्न जो है वो आपको बता दिया था, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको किस तरह का पेपर आएगा, क्या-क्या पार्ट्स में होगा, तो किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, ये सारी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगी। तो जिन स्टूडेंट्स ने एन एम एम एस और पी एस टी एस सी का एग्ज़ाम दिया था तो इसका जो पैटर्न या जो Question Paper होगा वो सेम उसी तरह ही होगा। तो जिन स्टूडेंट्स ने वो एग्ज़ाम दिया है तो उनको तो जल्दी ही समझ आ जाएगा, पता चल जाएगा। बट कोई बात नहीं, जिन्होंने नहीं भी दिया है तो वो भी इस वीडियो से सारी जो जानकारी है वो प्राप्त कर लेंगे। तो चलिए अब मैं आपको Sample Paper दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एस सी ई आर टी की तरफ से जो एग्ज़ाम है वो लिया जाएगा, तो उनकी तरफ से जो पेपर का Question Paper का जो सैंपल है वो जारी कर दिया गया है। तो इस पेपर में सारी जो डिटेल्स है वो आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं School of Eminence दाखिला साल 2023-24। तो साल 2023-24 सेशन में admission के लिए जो Sample Paper है ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं reasoning and scholastic aptitude test, आपके दो टाइप्स के पेपर होंगे। एक पेपर में दो टाइप्स होंगी, जिसे हम रीजनिंग कहेंगे और एक एस ए टी यानी कि स्कूलिस्ट एप्टीट्यूड टेस्ट। तो पंजाबी में यहाँ पर देख सकते हैं आप तर्क रीजनिंग, और जो दूसरा है वो विषयों की योग्यता की परीक्षा। तो इसका जो टाइमिंग रहेगा वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो टाइमिंग बताई गई है ढाई घंटे की टाइमिंग है, 150 मार्क्स हैं। तो यहाँ पर जो जितने भी आपके क्वेश्चंस होंगे उतने ही आपके मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि एक एक नंबर का है। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। तो यहाँ पर आपको सबसे अच्छी बात क्या है कि आपको एक साइड इंग्लिश में सभी चीज़ें मिलेंगी और एक साइड में पंजाबी में मिलेंगी। जो स्टूडेंट इंग्लिश को प्रेफर करेंगे वो इंग्लिश में इंस्ट्रक्शन या क्वेश्चन पेपर हल कर सकते हैं और जो पंजाबी में करना चाहते हैं वो पंजाबी में कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर जो भी पंजाबी में डिटेल्स है वो बताई गई हैं उसके बारे में भी बता दूंगा सारा कुछ। तो यहाँ पर कैंडिडेट के लिए कुछ इंस्ट्रक्शन जो है बताई गई हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन पेपर होगा वो टू पार्ट्स में होगा, जैसे मैंने आपको बता दिया है। तो इसमें सबसे पहला जो होगा वो रीजनिंग का होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रीजनिंग लिखा हुआ है। तो रीजनिंग के जो थर्टी क्वेश्चन है वो होंगे। तो रीजनिंग के अगर आप पैटर्न देखें तो वहाँ पर आपको दो आ, जो वर्बल और लॉजिक दो तरह की आपको जो रीजनिंग है वो आएगी, थर्टी क्वेश्चन होंगे, सबसे पहले वही मिलेंगे आपको। तो उसके बाद उसके बाद जो क्वेश्चन आएंगे थर्टी क्वेश्चन के बाद जो क्वेश्चन आएंगे सबसे पहले मैथ के आएंगे, उसके बाद साइंस, एसएसटी के आएंगे। तो ये तीनों सब्जेक्ट के आपको थर्टी थर्टी क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद पंजाबी, इंग्लिश और हिंदी के आपको टेन टेन क्वेश्चन आएंगे। तो जो भी सिलेबस होगा, सिलेबस के बारे में भी यहाँ पर बता दूँ, टेंथ क्लास का जो सिलेबस है वो आएगा इलेवेंथ क्लास के एडमिशन के लिए और एट्थ क्लास का सिलेबस आएगा नाइन्थ क्लास के एडमिशन के लिए। तो अभी ये जो Sample Paper है मैं नाइन्थ क्लास के बारे में बता रहा हूँ, ये नाइन्थ क्लास का Sample Paper है। तो उसमें जो आपका एग्ज़ाम आएगा ये सारी डिटेल्स बताई गई है। तो जल्द ही मैं इलेवेंथ क्लास का जो Sample Paper है वो भी अपलोड कर दूँगा। तो इस Sample Paper को मैं अभी एज it is ही आपको दिखा रहा हूँ। तो जल्दी इसका जो सोल्यूशन है वो भी करके हम अपने वीडियो के जरिए अपलोड कर देंगे। इसके अलावा अगर आपको ये पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो इंस्ट्रक्शन है सभी क्वेश्चन का एक एक नंबर है। तो यहाँ पर आपको आंसर शीट दी जाएगी। OMR Sheet में आपने जो सभी क्वेश्चन हैं वो सर्कल करने हैं, वो भी मैं आपको एक वीडियो के जरिए दोबारा से बता दूंगा सारा कुछ। तो एक आपको रफ पेज मिल जाएगा कोई रफ काम करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो आप अपने अकॉर्डिंग किसी क्वेश्चन का आंसर जो है वो फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन बताई गई है कि वहाँ पर आपने फ्लूइड यूज़ नहीं करनी है। तो जो हैंडीकैप स्टूडेंट होंगे तो उनको जो आधे घंटे का समय है वो एक्स्ट्रा दिया जाएगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं किस तरह के क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहला है रीजनिंग टेस्ट का। तो यहाँ पर आप क्वेश्चन देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि अभी ये सोल्यूशन नहीं है तो जस्ट मैं आपको सैंपल ही दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर जो रीजनिंग के क्वेश्चन हैं वो आपको आएंगे, थर्टी क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह के क्वेश्चन होंगे, कैसे आपका पैटर्न होगा। तो ये क्योंकि थोड़ा लॉजिक लगाना होता है तो उस तरह ही आप अपना जो पेपर है वो हल कर सकते हैं। दोनों लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश में भी और पंजाबी में भी। तो इस तरह आप देख सकते हैं, यहाँ पर सारा चेक कर सकते हैं। तो यहाँ थर्टी क्वेश्चन जो है वो रीजनिंग के हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो थर्टी क्वेश्चन है वो रीजनिंग के ख़त्म हो चुके हैं। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो मैथ सब्जेक्ट का है। तो मैथ सब्जेक्ट के अभी आपको थर्टी क्वेश्चन आने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह के क्वेश्चन है। तो ये जो सारा सिलेबस है या जो क्वेश्चन है वो सभी एट्थ क्लास के अकॉर्डिंग है, क्योंकि ये नाइन्थ क्लास का Sample Paper है। तो नाइन्थ क्लास में आपको जो एग्ज़ाम आएगा या जो सिलेबस होगा वो एट्थ क्लास के अकॉर्डिंग होगा। तो अगर आप एट्थ क्लास में अच्छे से पढ़े हैं सारे सिलेबस तो आप इस सभी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो कोशिश करिए जो Sample paper ये है, आप मेरे चैनल टेलीग्राम चैनल पर जाके पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और इसको सोल्यूशन करने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। तो यहाँ पर अब हम बात करते हैं जो थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट होने वाले हैं। तो चलिए मैं जल्दी से स्क्रॉल करते हैं। तो चलिए, तो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारा है साइंस का। तो साइंस के भी आपको थर्टी क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन देख सकते हैं किस तरह के आते हैं। तो यहाँ पर इंग्लिश और पंजाबी दोनों में दिए गए हैं। तो कुछ क्वेश्चन हो सकता है कि आपको पहले से ही आते हों या अपने सिलेबस में पढ़े हों, तो उसके क्वेश्चन के आंसर तो आप आसानी से ही दे सकते हैं। तो इस तरह आपको तैयारी करनी होगी, साइंस की बुक पढ़नी होगी। तो जल्दी ही हम इसका जो सोल्यूशन है वो भी अपने वीडियो के ज़रिए अपलोड ज़रूर कर देंगे। तो यहाँ पर आपको थर्टी क्वेश्चन आने वाले हैं साइंस के बारे में। तो यहाँ से नाइन्टी वन, तो नाइन्टी वन से आपको जो एसएसटी के क्वेश्चन मिलेंगे। तो एसएसटी के बाद आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे वो मिलेंगे आपको दूसरे सब्जेक्ट के इंग्लिश के। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ बता दूँ, यहाँ पर आपको पहले पंजाबी में आएंगे, तो पंजाबी के आपको दस क्वेश्चन आएंगे जैसे मैंने ऊपर आपको बताया है। तो यहाँ पर इजी क्वेश्चन आएंगे जैसे नौकर का सही अर्थ या नौकर का पुल्लिंग क्या है, तो ये सारे इजी इजी क्वेश्चन ही हैं। तो इस तरह के ही आपको ये इंग्लिश आ गया। तो इंग्लिश में आपको एक पैराग्राफ मिलेगा, पैराग्राफ में से आपके जो भी क्वेश्चंस के आंसर है वो यहाँ पर आपने टिक मार्क करने हैं। तो चार ऑप्शंस होगी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। नेक्स्ट आपको हिंदी का मिलेगा, तो हिंदी में आप देख सकते हैं टेन क्वेश्चन आएंगे आपको। तो इस तरह आपका ये Sample paper है। तो यहाँ से आप सभी क्वेश्चन जो है वो देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो इस तरह आपको जो Question paper मिलेगा उसमें आपको सभी जो डिटेल्स है वो मिल जाएगी। आपका क्वेश्चन पैटर्न क्या है ये मैंने आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपकी कोई क्यूरी है या कोई क्वेश्चन तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपकी कोई क्यूरी है या कोई क्वेश्चन है तो वो आप मुझे पूछ भी सकते हैं। तो जो नेक्स्ट वीडियो होगी वहाँ पर हम और भी जो अपडेट्स आएंगे School of Eminence के बारे में, वो उसके ज़रिए हम आपको सारी जो अपडेट्स है वो बता देंगे। फिलहाल ये नाइन्थ क्लास का Sample paper है, जल्दी ही हम इलेवंथ क्लास का जो Sample paper है वो भी अपलोड कर देंगे। इसके अलावा आपके admit Card कब आएंगे वो भी हम आपको एक वीडियो के जरिए जरूर अपडेट कर देंगे, अपने टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेट कर देंगे। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। तो हमारी इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे किसी नेक्स्ट Information वाली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।